मध्य प्रदेश में अभी तो बहुत ज़्यादा बारिश होना बाकी है। किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त रामलाल धाकड़ और स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। इस वीडियो में हम मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करेंगे। किसान भाइयों, इस समय पर मध्य प्रदेश के अधिकतर क्षेत्रों में बारिश का दौर चल रहा है, जिसकी वजह से पिछले 24 घंटों के दौरान भी प्रदेश के कुछ क्षेत्रों में हल्की से मध्यम बरसात देखने को मिली है। लेकिन अभी भी मध्य प्रदेश का मौसम साफ होने वाला नहीं है, क्योंकि मौसम विभाग के अनुसार आने वाले 48 से बहत्तर घंटों के दौरान प्रदेश के कई क्षेत्रों में एक बार फिर से तेज बारिश हो सकती है। तो क्या है मौसम विभाग का नया अपडेट, इस वीडियो में हम आगे विस्तार से मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में चर्चा करेंगे। हम एक एक जिलों के अनुसार मौसम की स्पेशल बात करेंगे, मतलब कि प्रदेश के कौन कौन से जिले में किस प्रकार का मौसम रहेगा। तो इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक देखिए। और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो नीचे देखिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो घंटी का निशान आया है उसे भी ज़रूर दबा दीजिए, ताकि हम जैसे नया वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, अब अगर मध्य प्रदेश के आगे के मौसम अपडेट के बारे में बात करें तो मौसम विभाग के अनुसार 2 मई के दौरान प्रदेश के पूर्वी जिलों पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, मंडला, बालाघाट, सिवनी, छिंदवाड़ा, जबलपुर, नरसिंहपुर तथा हरदा, नर्मदापुरम और बैतूल, इन जिलों में ठीक ठाक बारिश होने की संभावना है। मतलब कि इन जिलों के अधिकतर क्षेत्रों में बादलों की आवाजाही के साथ हल्की से मध्यम बरसात देखने को मिल सकती है। जबकि प्रदेश के पश्चिमी जिलों नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर तथा उत्तरी जिलों भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, इन जिलों में 2 मई के दौरान बादल जरूर छाए रहेंगे, लेकिन बारिश होने की संभावना बहुत कम है। और अगर इन जिलों में बारिश होती है तो भी बारिश नाम मात्र की होगी। इसके आगे बात करें तो 3 मई के दौरान भी प्रदेश के कई जिलों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल सकती हैं, जिनमें मुख्य रूप से बड़वानी, बुरहानपुर, हरदा, नर्मदापुरम, बैतूल, जबलपुर, नरसिंहपुर, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर, इन जिलों में ठीक बारिश होने की संभावना है तथा सागर, विदिशा, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर, इन जिलों में भी बादलों की आवाजाही के साथ हल्की से मध्यम बरसात 3 मई के दौरान हो सकती है। इसके आगे बात करें तो 4 मई के दौरान भी उज्जैन, इंदौर, रतलाम, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, खंडवा, खरगोन इन जिलों में हल्की से मध्यम बरसात होने की संभावना है। जबकि नीमच, मंदसौर में मौसम शुष्क बना रहेगा। आगरमालवा, शाजापुर, गुना, अशोकनगर में भी 4 मई के दौरान ज़्यादा बारिश होने की संभावना नहीं है तथा पन्ना, सतना, रीवा, जबलपुर, नरसिंहपुर, उमरिया, शहडोल, अनूपपुर इन जिलों में भी 4 मई के दौरान कुछ स्थानों पर बारिश होने की संभावना बन रही है। लेकिन 5 मई के दौरान प्रदेश के पूर्वी जिलों में बारिश की गतिविधियां थोड़ी कम पड़ जाएगी, लेकिन पश्चिमी जिलों नीमच, मंदसौर, रतलाम, उज्जैन, धार, झाबुआ, अलीराजपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, बुरहानपुर इन जिलों में 5 मई के दौरान बरसात होने की संभावना है तथा 6 मई के दौरान भी इन जिलों में अच्छी खासी बरसात हो सकती है तथा उत्तरी जिलों भिंड, मुरैना, ग्वालियर, दतिया, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, निवाड़ी, टीकमगढ़, छतरपुर इन जिलों में भी छः मई के दौरान बारिश होने की संभावना बन रही है। तो किसान भाइयों, अगर ओवरऑल मध्य प्रदेश के मौसम के बारे में बात करें तो मध्य प्रदेश में छुटपुट बारिश की गतिविधियां छः मई तक लगातार जारी रहेगी। तो यह थी मध्य प्रदेश के mosam ki jankari. आप प्रदेश के कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं और अभी आपके ज़िले में मौसम की क्या स्थिति है, comment करके अवश्य बताना। चले मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।